ओके, तो बेस्ट बजट लैपटॉप पच्चीस हज़ार के अंडर, उस पर मैंने वीडियो बना दी थी। उसके बाद laptop versus Chromebook versus tablet, वो भी बीस हज़ार के अंडर, पच्चीस हज़ार के अंडर, उस पर भी वीडियो आ गई थी। स्टूडेंट को कौन सा लेना चाहिए, ट्रेडिंग वाले को कौन सा लेना चाहिए, क्यों क्यों प्रेफर कौन सा करना चाहिए, किस कंडीशन में कौन सा लेना चाहिए, सबकी अपनी अपनी ज़रूरत, अपने अपने प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है। और उस पर और भी पॉइंटर्स थे, क्या क्या देखना है, तो वो सब अलग से इस वीडियो में, क्योंकि उसी वीडियो के नीचे तीन कमेंट आ गए कि थोड़ा कंफ्यूजन है। अब देखो, ऐसे तो बहुत सारे लैपटॉप्स मिल जाएंगे, लेकिन जब सेम ही ब्रांड कंफ्यूजन क्रिएट करे, जैसे अब इन्फिनिक्स को ले लो, इन्होंने अभी चार महीने पहले एक और लैपटॉप लॉन्च किया था, वो तीस हज़ार का था, लेकिन वो भी कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा के अट्ठाईस हो रहा है। अब अट्ठाईस लो, पच्चीस लो, सेम से लग रहे हैं दोनों, नाम भी इतना सेम है, बस इसमें नियो लगा है, ठीक है, उसमें स्लिम लगा है। तो उस पर बात करेंगे तो ओवरऑल भी और भी चीज़ें देखेंगे कि क्या ध्यान रखना चाहिए। इस सारे लैपटॉप्स पे एप्लीकेबल होगा, लेकिन यहाँ पे इन तीनों पे फोकस रहेगा। सबसे पहले तो जनरल बात करते हैं। इन्फिनिक्स के तीन लैपटॉप्स अभी अवेलेबल हैं currently. Infinix inbook X one Neo, ये जो पच्चीस हज़ार का है। उसके बाद आपको मिल जाता है Infinix X one Slim, ये तीस हज़ार वाला, ठीक है, जो अभी हाल में लॉन्च हुआ था। और फिर ये पिछले साल लॉन्च हुआ हुआ इनबुक X1 Core, ठीक है। ये देखो हरी ओनली वन लेफ्ट वगैरह, क्योंकि ये मुझे नहीं लग रहा कि अभी और बना रहे हैं, ये आ, मुझे लगता है स्टॉप कर दिया। इसी का एक तरह से पैरेलल अपग्रेड था X1 Slim, लेकिन उसके बारे में बात कर ही लेंगे। तो आ जाते हैं सबसे पहले जो अलग है उस पर बात करेंगे। X1 Core जो है, ठीक है, जो इसका ओरिजिनल प्रोडक्ट था, वो लेने का अब कोई मतलब नहीं बनता है। एकदम क्लियर क्लियर बात है। क्यों लेने का मतलब नहीं बनता? क्योंकि अगर उसको बस X1 Slim से ही कंपेयर कर दो तो आपको इसमें सिर्फ बैटरी ज़्यादा मिलती है, लेकिन बैटरी ज़्यादा मिलने का ट्रेड ऑफ क्या है? बैटरी ज़्यादा मिलने का ट्रेड ऑफ ये है कि उसके बदले में आपको वेट से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। जो Infinix X1 Slim है वो आपको सिर्फ 1.24 kg का मिलेगा, और स्लिम भी है काफ़ी, ठीक है, 14 मिलीमीटर के अराउंड का कुछ है। लेकिन ये जो कोर है ये आपको 1.48 kg का मिलता है, ठीक है। अब बोलोगे कि 1.24 और 1.48 में 250 ग्राम का अंतर है, पता नहीं चलेगा क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, यकीन करो।
मैं जो अभी करेंटली लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ one point two seven K G का है, ठीक है। उसके बारे में भी कभी बात करेंगे, सेल से पहले ही अगर उस पर अच्छा डिस्काउंट आएगा तो उसके बारे में भी खुल के बात करेंगे। वो सिर्फ one point two seven K G का है और वन पॉइंट फाइव के जी का जो मैंने एच पी का लैपटॉप अभी हाल में उठाया है, वो काफ़ी डिफरेंस पता चलता है, स्पेशली सिंगल हैंड में। अब देखो, आप दो हाथ से लैपटॉप उठा रहे हो तब तो ठीक है, दोनों हाथ में ये बट गया वेट तो उतना पता नहीं चलता। सिंगल हैंड में आपको तुरंत फील हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आदत हो जाती है ना, उतने टाइम की आदत हो जाती है। तो ये तो एकदम भी लॉजिकल नहीं है। और इसकी जो थिकनेस है वो भी आपको सोलह पॉइंट कुछ, हाँ, सोलह पॉइंट तीन एम एम की मिलेगी। इसके साथ एक और छोटा सा माइनस पॉइंट ये है कि जो एक्स वन स्लिम है उसमें आपको सामने में दो फ्लैश मिल जाती है। अब यहाँ पिक पे तो क्लियर नहीं है, लेकिन सामने में दो फ्लैश मिलती है तो वेबकैम की तरफ से थोड़ा सा बेटर रहता है। वो आपको इनबुक एक्स वन कोर में अवेलेबल नहीं है, ठीक है। तो एक्स वन कोर साइड हो गया, इसको अब कंपेयर करने का मतलब नहीं है। अब हम लोग एक्स वन स्लिम और एक्स वन नियो पे बात करेंगे। तो एक्स वन नियो का स्पेक्स का रन डाउन एक छोटा सा देख लेते हैं। ये फ्लिपकार्ट अच्छा करता है कि आजकल पिक में दे देता है। तो इसमें फिफ्टी वाट आवर की बैटरी मिल जाती है, P C I three N V M E high speed S S D मिल जाएगी, ठीक है। और वन पॉइंट टू फोर के जी का है, फोर्टीन पॉइंट एट मिलीमीटर है। और ये वाली, हाँ, ये वाली पिक ढूंढ रहा था। D T S surround sound मिल जाता है, फोर्टीन इंच की full H D hundred percent S R G B वाली डिस्प्ले मिल जाती है, जिसकी पीक ब्राइटनेस जो है वो थ्री हंड्रेड निट्स तक जाती है। अब आप इसको फ़ोन वगैरह से कंफ्यूज मत होना, ये मैं बार बार हर वीडियो में बोलता हूँ कि जो प्रोडक्ट इंडोर यूज़ होगा उसकी ब्राइटनेस उस हिसाब से रहेगी। अब जैसे टीवी के देख लो, टीवी की ब्राइटनेस वो टू फिफ्टी निट्स को ही बहुत अच्छा बोल देते हैं। क्यों? क्योंकि आप हमेशा उसको इंडोर ही यूज़ करोगे। टीवी कोई ऐसा बाहर ले जाके घूम के नहीं देख रहा है, सनलाइट का उससे कोई लेना देना नहीं है, वो इंडोर रहेगा, इंडोर की लाइटनिंग में रहेगा, या लाइट ऑफ करके भी मूवी इंजॉय करना बहुत लोग पसंद करते हैं, तो उसमें टू फिफ्टी निट्स ही बहुत है, ठीक है। तो उस हिसाब से थ्री हंड्रेड निट्स है। लैपटॉप भी यूजुअली इंडोर ही यूज़ होता है या क्लासरूम्स में या वैसे किसी जगह, आउटडोर बहुत कम यूज़ होता है। फोर्टी फाइव वॉट की आपको टाइप सी फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी, ठीक है। विंडोज़ इलेवन मिल जाएगा, डुअल स्टारलाइट फ्लैश कैमरा इसमें भी है। और इंटेल का, ये ध्यान देना, बहुत ध्यान देना, इंटेल का सेलेरॉन फिफ्टी वन हंड्रेड सीपीयू मिलता है, ठीक है। सीपीयू क्या है तो एक तरह से दिल होता है, सारा काम <laughs> वही निकालता है, दिमाग भी बोल सकते हैं, दिल दिमाग सब होता है, तो सारा काम वही निकालता है। बैकलाइट कीबोर्ड मिल रही है इस प्राइस रेंज में, बहुत ज़बरदस्त बात है। आपको पैंतीस पैंतीस हज़ार यानी इससे दस हज़ार महंगे लैपटॉप्स में भी बैकलाइट नहीं मिलती है कीबोर्ड में, जो कि रात को ज़बरदस्त ज़रूरत है। बेकार में नाइट लैम्प वगैरह जला के उस हिसाब से सेटिंग पे डिपेंड करता है, ठीक है। अब आ जाते हैं एक्स वन स्लिम पे, एक छोटा सा रन डाउन और फिर आपको शॉर्ट में बताएंगे, ठीक है।
तो इस पर तो पिक स्क्रॉल हो गई। इस पर भी आपको P C I three N V M E high speed S S D मिल जाएगी, फिफ्टी वॉट आवर की बैटरी मिल जाएगी। और यहाँ पे अगर आप देखो तो आ, सब कुछ सेम दिख रहा होगा आपको, one point two four K G, fourteen point eight M M, full H D screen, hundred percent, three hundred nits, backlit keyboard. Charging में बहुत बड़ा डिफरेंस है, सिक्सटी फाइव वॉट की एक तो टाइप सी चार्जिंग ये सपोर्ट भी करता है, और इसमें आपको सिक्सटी फाइव वॉट का टाइप सी चार्जर बॉक्स में भी मिलता है इंक्लूडेड। बैटरी की कैपेसिटी सेम है, आ, कोई फ़र्क नहीं है, इसको पतला करना था। अब आते हैं क्या है, क्या लेना चाहिए। तो देखो सबसे पहले एक्स वन स्लिम और एक्स वन नियो में प्रोसेसर का सबसे बड़ा डिफरेंस है, ठीक है। तो सबसे बड़ा डिफरेंस है, इसलिए उसको पहले डिस्कस करेंगे। इंटेल सेलरॉन 5100 प्रोसेसर मिलता है आपको नियो में, और स्लिम में आपको मिलती है आई थ्री टेंथ जेन। अब देखो अगर कोर की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो मिसनोमर है, वो बेवकूफ़ टाइप बन जाओगे, इसीलिए उसको भाई डिस्कस कर लेते हैं। एन फाइव फिफ्टी वन हंड्रेड जो है इंटेल सेलरॉन का, वो क्वाड कोर प्रोसेसर है। आई थ्री टेंथ जेन है वो डुअल कोर प्रोसेसर है। बस यहीं तक बात रखते हैं। लेकिन जैसा कि फ़ोन में मेगापिक्सल कैमरे से फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है, आईफोन गूगल का बारह मेगापिक्सल कैमरा भी बाकी के पचास मेगापिक्सल के जैसा फ़ोटो लेता है। Similarly quad core dual core से उतना कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता लैपटॉप्स में, बाकी चीज़ें ज़्यादा मैटर कर जाती हैं, ज़्यादा हैवी पड़ जाती हैं, जो कि अगर आप <laughs> अगर आप इसकी परफॉर्मेंस की बात करो तो ये फिफ्टी परसेंट बेटर परफॉर्मेंस निकाल के आपको देता है। सोच रहे हो, फिफ्टी परसेंट बेटर परफॉर्मेंस आपको इससे मिलेगी आई थ्री टेंथ जेन में, सोच लो। तो बहुत ही ये इंटरेस्टिंग बात है। और एक छोटी सी जो डिफरेंस है वो ये है कि आपको 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग और फास्ट चार्जर मिल जाता है स्लिम में, और इसमें आपको 45 वॉट की फास्ट चार्जिंग और फास्ट चार्जर मिलता है। बाकी सब कुछ सेम है, वही विंडोज़ 11, वही फ्लैश कैमरा, सब कुछ। अब देखो प्राइस की बात पे आ जाओ, ये पच्चीस हज़ार का लॉन्च हुआ है, ये तीस हज़ार का है। अब लैपटॉप्स में जो इन्वेस्टमेंट है वो थोड़ा लॉन्ग टर्म का सोच के करना चाहिए, क्योंकि आप पच्चीस तीस हज़ार रुपये डाल रहे हो तो आप वो साल दो साल में तो बदलोगे नहीं। अब जो आज की डेट में ही पचास परसेंट बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है, वो आपको लॉन्गर पीरियड तक थोड़ा सस्टेन परफॉर्मेंस दे सकता है, ठीक है। और आपकी यूजेज भी थोड़ी बढ़े बढ़ेगी। मान लो अभी आप स्टूडेंट टाइप हो, ठीक है, आप एक दो ऐप यूज़ कर रहे हो, पढ़ाई लिखाई से मतलब है, यूट्यूब यूट्यूब देखा, नेटफ्लिक्स बंद किया, लेकिन धीरे धीरे आप थोड़ा सा उस पर लोड बढ़ाओगे। अब जो आज के टाइम पे पचास परसेंट ज़्यादा है और कार्ड डिस्काउंट लगा के ये और भी आपको दो हज़ार कम हो जाएगा, तो मेरे हिसाब से आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। एक प्रॉब्लम खैर, और नियो के फेवर में कुछ बोल देता हूँ, नहीं तो <laughs> ये हो जाएगा। नियो के फेवर में सिंपल सी बात यह है, बजट पच्चीस हज़ार का वो लॉन्च हुआ है, कार्ड डिस्काउंट लगा के वो आपको तेईस हज़ार पाँच सौ तक का पड़ जाएगा। अगर आपका बिल्कुल ही स्ट्रिक्ट बजट था और आपको, जैसे मेरी जो laptop versus Chromebook versus tablet वाली वीडियो में, वो देख के अगर आप सेलेक्ट कर चुके हो कि नहीं लैपटॉप ही लेना है, टैबलेट लेने का कोई सीन नहीं है, क्रोमबुक लेने का कोई सीन नहीं है, लैपटॉप ही लेना है, तो फिर, और बजट आपकी वही स्ट्रिक्ट है बाईस तेईस हज़ार रुपये, तो फिर आप ज़रूर नियो ले सकते हो, क्योंकि एक बहुत अच्छा ऑल्टरनेटिव है। स्पेशली जो आपको फास्ट स्टोरेज मिल रही है, फिफ्टी फाइव वॉट की टाइप सी चार्जिंग है, बैकलिट कीबोर्ड है, तो ये सब रेयर है और मेटल बॉडी मिल रही है, दोनों में ही अल्मोनियम की आपको बॉडी मिल जाएगी, ठीक है। एक जो नेगेटिव पॉइंट लेकिन इन लैपटॉप्स की, और इसीलिए इस सेल में आपको बाकी लैपटॉप्स भी चेकआउट करने हैं, स्पेशली अगर आप कार्ड डिस्काउंट वगैरह लगा लो तो एचपी के भी कुछ लैपटॉप, एचपी के लैपटॉप्स में बैकलाइट कीबोर्ड मिल जाता है, क्योंकि तो वो आपको पड़ जाएंगे बत्तीस हज़ार के, और उसमें कार्ड डिस्काउंट दो हज़ार लगा लो तो तीस हज़ार के वो भी आ जाएंगे अराउंड, उसमें भी I three tenth जेन है। फिर एक कंपनी है एम एस आई करके, उसके बारे में भी लोगों को उतना नहीं पता है, लेकिन वो भी एक गेम गेमर्स लोगों को पता होगा, तो उनकी जो मॉडर्न फोर्टीन सीरीज़ है वो भी सही है। एक चीज़ और, अमेज़ोन पे भी आप चेकआउट कर सकते हो, ऑनर की ऑनर बुक वगैरह, वो भी बहुत क्लासी लगती है। लेकिन 15.6 इंचेस की जो लैपटॉप्स हैं वो लेने से बचना, पहली बात वो काफ़ी बल्कि और बड़ी हो जाती हैं, ठीक है। और मुझे नहीं लगता कि वैसा स्क्रीन रियल एस्टेट का किसी को ज़रूरत है, 14 इंच काफ़ी होती है, ठीक है, और वो हल्की पड़ेगी आपको। वो छोटे वाले आजकल जो स्टाइलिश से स्कूल बैग्स आते हैं उसमें भी आराम से चली जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। अब आते हैं एक नेगेटिव पॉइंट ही इन्फिनिक्स, जिस जैसा मैं थोड़ी देर पहले बोल रहा था, इन्फिनिक्स के ये जो लैपटॉप्स आपको मिलते हैं, चाहे आप नियो लो या आप स्लिम लो, इसमें आपको जो है वो रैम इंक्रीज का सपोर्ट नहीं मिलता है, एक्सपेंडेबिलिटी कुछ नहीं मिलती है, जो मिल गया वो मिल गया, उसी को चलाना है। तो या तो आप एक्सटर्नल स्टोरेज वगैरह खरीद लो, एट जी बी रैम वैसे ठीक ही है, चल जाएगी, लेकिन अगर आप बस फ़ायदे की बात देखना चाहो तो जो बाकी I three tenth जेन के साथ जो लैपटॉप्स आते हैं वो अप टू, आपको विश्वास नहीं होगा, अप टू बत्तीस जी बी एक्सपेंडेबल मेमोरी, मतलब रैम कोई कोई लैपटॉप सपोर्ट कर रहे हैं तीस हज़ार की ही रेंज में, तो उसकी लाइफ और बढ़ जाएगी, ठीक है। लैपटॉप्स का ऐसा सीन है ना, आज आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से आज के लिए ले लो, लेकिन थोड़ी एक्सपेंडेबिलिटी अगर देख के लोगे कि ठीक है इसमें मैं ये चेंज कर दूंगा तो लाइफ एक साल बढ़ जाएगी। जैसे पुराने ज़माने में होता था कि हार्ड ड्राइव चेंज करके एस एस डी डाल दो तो लैपटॉप की स्पीड भी बढ़ जाती थी और लाइफ भी बढ़ जाती थी।
ठीक है। अब वो सीन नहीं है क्योंकि अब मैक्सिमम लैपटॉप्स में एस एस डी आने लगे हैं या हाइब्रिड स्टोरेज आती है, यानी S H D H D D भी आता है, एस एस डी भी आती है, तो वो वाली प्रॉब्लम ख़त्म हो गई। लेकिन रैम वाली प्रॉब्लम अभी भी है, क्योंकि अगर आप चलाते हो लैपटॉप चलाया है तो आपको पता ही होगा कि एट जी बी रैम कुछ भी नहीं है, ठीक है। थोड़ा भी हैवी टास्क होता है तो वो भरने लगती है, खासकर अगर आप ब्राउज़र में अभी तक शिफ्ट नहीं हुए हो और अब अभी तक भी क्रोम यूज़ कर रहे हो तो, तो एट जी बी कुछ नहीं है। तो थोड़ी expandability down the line better रहती है, क्योंकि ये वन टाइम टाइप का इन्वेस्टमेंट होता है पाँच सालों के लिए, समझ रहे हो? होप आप समझ रहे हो। और भी सेल के समय और भी थोड़ा और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे और एक दो अच्छे लैपटॉप्स को लेके आएंगे, उनके बारे में बातें करेंगे, उसको और भी शायद इससे बेटर ऑल्टरनेटिव मिले। तब तक के लिए तो इतना ही है, यही है, ठीक है। तो X1 Neo और X1 Slim में क्लैरिटी मिल गई होगी। बाय।